हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को BHU BSc nursing entrance exam की तैयारी करा रहा हूं और प्रीवियस वीडियो में हमने फिजिक्स में विमीय सूत्र से जुड़े हुए फर्स्ट पार्ट को देखा, जिसमें कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिन्हें मैंने आपको सॉल्व भी कराया और उनसे जुड़े हुए टॉपिक को मैंने एक्सप्लेन भी किया। आज के इस वीडियो में हम विमीय सूत्र से जुड़े हुए दूसरे पार्ट को देखेंगे और इसमें भी मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इंक्लूड किया हुआ है, जो कि प्रीवियस ईयर आपके एग्ज़ाम में पूछे हुए क्वेश्चन है और आने वाले एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा, कहीं भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह की वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 14 है, चुंबकीय फ्लक्स का विमीय सूत्र होता है, Dimensional formula of magnetic flux is. तो आप सभी को पता है कि मैग्नेटिक फ्लक्स फाई बराबर होता है बी ए कॉस थीटा, या फिर कह सकते हैं B A dot cos theta. और बी का विमीय सूत्र आपको पता ही है, बी का विमीय सूत्र होगा M T minus two A minus one और ए का मतलब एरिया है, इसका विमीय सूत्र होगा एल स्क्वायर। तो फाइनली अगर हम इसका विमीय सूत्र देखें तो M L two T minus two A minus one. तो इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए है। तो चुंबकीय फ्लक्स का विमीय सूत्र आप याद कर लीजिए, ये कहीं ना कहीं ज़रूर पूछता है आपके एग्जाम में और इम्पॉर्टेंट है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 15 है, स्वप्रेरकत्व का विमीय सूत्र होता है, dimensional formula of self inductance is. तो स्वप्रेरकत्व का फार्मूला आपको पता ही है, इसका फार्मूला होता है L equal to N phi बटे में नीचे की ओर क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। तो अभी हमने फ्लक्स का विमीय सूत्र निकाला, तो फ्लक्स का विमीय सूत्र क्या था, M L two T minus two A minus one, और आई का आई होता ही है, तो इसका विमीय सूत्र होगा M L two T minus two. तो आई को हम ए भी कहते हैं, तो ऊपर एक माइनस ए पर, तो नीचे वाला ए ये भी माइनस ऊपर होगा जाएगा तो हो जाएगा ए माइनस टू। तो इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बता रखा है कि हम ए की जगह आई भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आई की जगह ए यूज़ कर सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रतिघात का विमीय सूत्र होता है, dimensional formula of reactance is. तो प्रतिघात का यूनिट होता था ओम, और ओम का मतलब है रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस का मतलब आपको पता है, तो रेजिस्टेंस का जो होगा वही प्रतिघात का होगा।
तो रेजिस्टेंस आर बराबर होता है we by I, क्योंकि हम जानते हैं वी बराबर क्या होता है आई इंटू are, तो आर बराबर we by आई होगा। तो यहाँ पर आप आसानी से आर निकाल सकते हो। तो आर का कैसे निकालोगे, तो वी बराबर क्या होता है, यानी कि वी की विमीय सूत्र क्या होगी, M L two T minus three A minus one, और आई का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, यानी कि आई की जगह हम ए भी लिख सकते हैं। तो नीचे वाला ए जब ऊपर जाएगा तो उस पर एक माइनस और बढ़ जाएगा, तो हो जाएगा M L two T minus three A minus two, यानी कि ऑप्शन ए सही है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, ध्रुव प्राबल्य का विमीय सूत्र होता है, यानी कि dimensional formula of pole strength is. तो इसका मात्रक होता है एम्पियर मीटर, ठीक है। तो एम्पियर मीटर इसका है यूनिट, और एम्पियर का मतलब क्या हो गया, करंट, और एम्पियर का ए ही हम रहने देते हैं। मीटर लंबाई है तो यहाँ पर लिखेंगे हम एल, यानी कि जो विमीय सूत्र होगा वो होगा ए एल। तो इसके अकॉर्डिंग देखें तो राइट ऑप्शन ऑप्शन बी है, क्योंकि एम जीरो है और टी जीरो है, और इसमें आपको एल और ए दोनों मिलेंगे, तो आपका जो राइट ऑप्शन बनता है option B M zero A L T zero, आप ऐसे भी लिख सकते हो। तो एग्ज़ाम में आपको कंफ्यूज करने के लिए कुछ इस तरह से भी ऑप्शन दिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है, चुंबकीय आघूर्ण का विमीय सूत्र होता है, dimensional formula of magnetic moment is. तो चुंबकीय आघूर्ण का मतलब हो गया एम, तो एम बराबर होता है आई इंटू ए। तो आई का मतलब आप आई लिख सकते हो या फिर ए लिख सकते हो। ए यहाँ पर दूसरा वाला जो है वो एरिया यानी कि एल स्क्वायर। तो इसके हिसाब से देखें तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एम जीरो टी जीरो दिया हुआ है, तो एम जीरो टी जीरो कर दोगे तो M A L two T zero, ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन डी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का विमीय सूत्र होता है, dimensional formula of magnetic field intensity is. तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मतलब बी बराबर हो गया एफ अपॉन आई एल, और एफ का जो विमीय सूत्र होता है वो होता है एम एल टी के पावर माइनस टू, और आई का ए लिख सकते हैं और एल का एल। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको क्या मिलेगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर भी एल है नीचे भी एल है, तो एल से एल कैंसिल हो जाएगा तो मिलेगा एम, ठीक है, एल को एल से कैंसिल कर देते हैं तो एम हो गया, ठीक है। उसके बाद है टी माइनस टू और ए नीचे की ओर है तो ऊपर की ओर हम लिख सकते हैं ए के पावर माइनस वन। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी मिलता है, ठीक है। कैसे, ऊपर आप देख सकते हैं एम एल को जीरो किया हुआ है, T minus two A minus one किया है, नीचे देखें तो M L zero T minus two I minus one किया है, तो ए की जगह यहाँ पर आई दिया हुआ है। नीचे वाले में आप देख सकते हैं एम टी के पावर माइनस टू ए के पावर माइनस वन दिया हुआ है, तो सभी तीनों ऑप्शन सही है, इसलिए राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्लांक नियतांक का विमीय सूत्र होता है, तो हम सभी जानते हैं ई बराबर एच म्यू, तो एच का यूनिट होता है जूल सेकेंड, ठीक है। तो जूल का मतलब है एनर्जी, और एनर्जी का जो बीमा होगा वो होगा M L two T minus two.
और सेकंड का मतलब हो जाता है टाइम, ठीक है, यानी कि टी। तो फाइनली जब आप इसको सॉल्व करोगे तो होगा M L two T minus one, यानी कि ऑप्शन ए सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, धारा घनत्व का विमीय सूत्र होता है। Dimensional formula of current density is. तो धारा घनत्व का मतलब हो जाता है करंट बाई एरिया। तो धारा घनत्व बराबर हो जाएगा करंट बाई एरिया। तो करंट का हो जाएगा आपका आई और एरिया का हो जाएगा एल टू। तो यानी कि वीमा होगा आई एल माइनस टू। और हम सभी जानते हैं कि आई की जगह हम ए भी यूज़ कर सकते हैं, तो हमारा होगा ए एल के पावर माइनस टू। तो यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। और यदि आप क्यू के टर्म में लिखोगे तो आपका बी आंसर भी सही आएगा। तो यहाँ पर बी कैसे आएगा, मैं ऑप्शन बी के लिए भी आपको बता देता हूँ। यदि ऐसे देखा जाए तो ऑप्शन डी सही है, यानी कि ए भी सही है, बी भी सही है और सी भी सही है। तो ऑप्शन बी कैसे सही है, आइए मैं आपको करके बता देता हूँ। तो धारा घनत्व का मतलब है करंट बाई एरिया, ठीक है। तो करंट का मतलब हमने क्या रखा, करंट का मतलब हमने रखा आई और एरिया ए है। इस प्रकार हम आई बराबर क्यू बाई टी भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से हमारा इक्वेशन आएगा Q upon A into T. तो अब क्या करेंगे, क्यू का जो विमीय सूत्र है क्यू ही रहने देते हैं क्योंकि क्यू के फॉर्म में दिया हुआ है। नीचे ए है, ए का क्या हो जाता है एल टू हो जाता है और टी क्या है समय है, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा कैपिटल टी ही रहेगा। तो फाइनली देखा जाए तो हमारा बी हो गया। तो यहाँ पर तीनों ऑप्शन सही है, ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, इसलिए राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इसे शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिएगा और ऊपर की ओर जो ऑल का ऑप्शन है उसे सेलेक्ट कीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप पर पहुँचे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।